कंपैरिजन ऑफ डेट्स बोल दीजिए, ठीक है, या ऐसे भी कह सकते हैं डेट्स के बीच में कंपैरिजन। तो जैसे हमें एक क्वेश्चन दिया गया कि when category है इसकी, when months and years are same, ठीक है। तो ये पहली कैटेगरी है कंपैरिजन ऑफ कैलेंडर की, जिसमें मंथ और ईयर क्या होते हैं, सेम होते हैं। जैसे एक क्वेश्चन देखिएगा सभी लोग, <clears throat> मैंने आपसे बोला कि सेकेंड ऑफ जुलाई 2011 को आपको संडे दिया गया है, ठीक है, और आपसे पूछा गया है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई 2011 को क्या होगा, ठीक है। तो ये देखिए कंपैरिजन का क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे आया हुआ है, जिसमें एक डेटा आपको क्या दिया गया, सेकंड ऑफ जुलाई 2011 को संडे है, तो मुझसे पूछा ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई 2011 को क्या होगा। तो सिंपल सा फंडा हमने यहाँ पे क्या देखा, देखिए यहाँ पे सेम क्या क्या है सर, यहाँ मंथ और ईयर क्या है, दोनों दोनों सेम है। तो कहते हैं जब भी कभी मंथ ईयर सेम हो <clears throat> या जब भी कभी कंपैरिजन का क्वेश्चन आता है तो हम क्या करते हैं, इस डेट और इस डेट के बीच में टोटल नंबर ऑफ डेज पहले फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो जो भी यहाँ इनके दोनों के बीच में टोटल नंबर ऑफ डेज होंगे उनको हम सेवन से कर देते हैं डिवाइड, और डिवाइड करने के बाद जो उसका रिमाइंडर आता है, ठीक है, जो इसका रिमाइंडर आएगा, जो उसका शेषफल आएगा, उस शेषफल को इस दिन में गिवन डेट में या तो हम प्लस करेंगे या तो हम करेंगे माइनस। वो किस पे डिपेंड करेगा, वो इस डेटा से जो सेकंड डेटा आपको दिया गया उस पर डिपेंड करेगा। मतलब कैलेंडर में अगर हम आगे की तरफ बढ़ रहे होंगे तो ये जो रिमाइंडर आएगा वो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अगर कैलेंडर में हम पीछे जा रहे होंगे तो ये रिमाइंडर जो हो जाएगा वो माइनस हो जाएगा। जैसे सेकेंड ऑफ जुलाई से हम जा रहे हैं कहाँ, ट्वेंटी सेवन जुलाई, आगे बढ़ रहे हैं, और आगे बढ़ने मतलब क्या हो जाएगा भाई, आगे बढ़ने का मतलब कि जो भी रिमाइंडर आएगा उसमें कर देना आपको प्लस। तो चलिए इनके जो टोटल डेज निकालने के लिए सिंपल सा फंडा क्या करते हैं, इनका डिफरेंस निकाल लें, क्योंकि एक ही मंथ के बीच का क्वेश्चन है, दोनों का जब हमने डिफरेंस निकाला तो डिफरेंस कितना आया, डिफरेंस आया सर ट्वेंटी फाइव। सेवन से डिवाइड किया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, कितना बच गया सर, फोर बच गया, है ना। और फोर बच गया तो आपको क्या करना है, वो फोर इसमें ऐड कर देना है, क्योंकि कैलेंडर में हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो संडे में प्लस फोर करिए, संडे बाद मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे और थर्सडे। तो आपको लगेगा सिर्फ और सिर्फ पांच सेकंड इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कि जब भी कभी कंपैरिजन हो किसका, मंथ और ईयर के बीच में, मंथ ईयर क्या हो, सेम हो, तो उस कंडीशन में अगर कंपैरिजन दिया गया है तो क्वेश्चन को सॉल्व करने का ये ट्रेंड आपके सामने है, ठीक है। तो चलिए एक क्वेश्चन आपको और दे रहा हूं और उस क्वेश्चन से आपको हल्का सा इसका आइडिया और लगेगा कि सर क्वेश्चन को आपने किस तरीके से जल्दी से टैकल किया। जैसे समझिएगा, मैंने आपसे बोला ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर 2016 को मंडे है, ठीक है। और मैंने आपसे पूछा फोर्थ ऑफ नवंबर 2016 को कौन सा डे होगा, जैसे ये क्वेश्चन आ गया। फिर से वही कहानी, अब देखिए एक साल के बीच का ही क्वेश्चन है और प्लस सात साल इसमें से सिमिलर क्या है सर, मंथ और ईयर यहाँ भी क्या है, सिमिलर है, है ना। तो मंथ ईयर यहाँ भी सिंपल है, अगर सिमिलर है तो दोनों का सिंपल सा फंडा क्या निकालिए, डिफरेंस निकालिए। डिफरेंस कितना है 24 डिवाइडेड बाय क्या कर देना है सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, रिमाइंडर कितना बचा ठीक। तो जो आपका रिमाइंडर बचेगा उसी रिमाइंडर को आपको क्या करना है इस बार, देखिए सर 28 नवंबर से 4 नवंबर हम पीछे जा रहे हैं, तो पीछे जाने का मतलब होगा कि जो भी आपका रिमाइंडर आएगा उसमें क्या कर देना, 3 दिन माइनस कर देना है। तो मंडे से 3 दिन पीछे चलिए, मंडे से पहले संडे, सैटरडे और फिर उसके बाद क्या आ जाएगा फ्राइडे, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चन की कहानी होगी कि जब भी कभी क्वेश्चन आपका कुछ इस तरीके से बोलेगा जिसमें मंथ ईयर, जब भी कभी कंपैरिजन का क्वेश्चन, पहली चीज कंपैरिजन में भी क्या क्या सिमिलर हो सर, यहाँ पे मंथ सिमिलर हो, मंथ के साथ साथ ईयर सिमिलर हो, तो जब भी ऐसी कहानी बनेगी तो क्वेश्चन को सॉल्व करने का ये ट्रेंड आपको आसानी से दे सकता है, एक नंबर पक्का, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा इसका लॉजिक और आगे बढ़ाते हैं और फिर देखते हैं सर कंपैरिजन में अगली जो कहानी होगी वो कैसी होगी। <clears throat> तो नेक्स्ट कहानी है when only years are same, ठीक है, कि जब क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ ईयर सेम हो तो उस कंडीशन में क्वेश्चन कैसे बनेगा, अब जरा उसको समझिएगा। जैसे मान लीजिए मैंने आपसे कहा सेकेंड ऑफ जुलाई 2020 को संडे गिवन डेटा है और आपसे पूछा गया है थर्ड ऑफ नवंबर 2020 को क्या सीन होगा। अब फिर से वही कहानी देखिए कि सर कि 2020 यहाँ पे आपने फिर से देखा कि यहाँ पे सर सिमिलर क्या है, सिर्फ और सिर्फ ईयर सिमिलर है। तो इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन में कंडीशन क्या है। एनी how आपको यही चीज फाइंड आउट करना है कि इनके बीच में टोटल नंबर ऑफ डेज कितने होंगे, क्योंकि जैसा भी क्वेश्चन आ जाए, चाहे वो एक महीने के बीच का क्वेश्चन आ जाए जैसे पहले था, चाहे वो इस तरह से क्वेश्चन आ जाए कि एक साल के बीच का क्वेश्चन हो, तो ऐसे जो भी सारे क्वेश्चन होंगे हमें एनी how यही चीज फाइंड आउट करनी होती है कि इन दोनों डेट्स के बीच में टोटल नंबर ऑफ डेज हैं कितने। जब एक ही मंथ का क्वेश्चन था तो हम दोनों डेट्स का डिफरेंस निकाल के आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, टोटल नंबर ऑफ डेज निकाल लेते हैं। लेकिन ऐसे क्वेश्चन में जिसे मंथ का डिफरेंस आ जाएगा तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, अब उसके लिए जरा सा अप्रोच समझिएगा सभी लोग, ठीक है। तो इसके लिए अप्रोच ये कहता है कि जिस डेट से आप कहानी शुरू करते हैं उस डेट को आप इग्नोर कर दीजिए। जैसे जुलाई में हम 16 जुलाई से आगे चलना शुरू कर रहे हैं तो 16 जुलाई से पहले के जो डेट्स हैं, मतलब 1 से लेके 15, हमें उनसे भी कोई मतलब नहीं है, और 16 जुलाई से अगर शुरू कर रहे हैं तो हमें 16 जुलाई को भी इग्नोर कर देना है।
जुलाई में 16 जुलाई के बाद कितने दिन और बचेंगे इसको कंप्लीट करने के लिए? तो जुलाई में टोटल मिला कितने दिन होते हैं? आप सबको पता है 31 डेज होते हैं। तो 31 के लिए 16 जुलाई के बाद कितने दिन और बचेंगे 31 पूरा करने के लिए? तो आप कहेंगे सर 15 डेज मेरे पास और बचेंगे। पक्की बात है। या सिंपल सा फंडा ये काम करिए कि 31 में से क्या करिए, 16 को माइनस कर दीजिए, जो डेट यहाँ पे लिखी उसको माइनस कर दीजिए, तो रेस्ट डेज जितने भी होंगे वो हमारे पास आ जाएंगे। सर जुलाई की कहानी कंप्लीट हो गई, प्लस उसके साथ साथ अगस्त भी है हमारे पास, है ना। फिर उसके साथ साथ देखिए सितंबर भी है हमारे पास, फिर उसके साथ साथ अक्टूबर भी है हमारे पास, फिर उसके साथ साथ नवंबर भी है। लेकिन नवंबर में कहाँ तक जा रहे हैं बताइए? सिर्फ 3 तक जा रहे हैं। तो जहां तक जाएंगे वो सारे के सारे डेज इंक्लूड हो गए, है ना। 4 नवंबर देखिए नहीं आ रहा, तो जहां तक 4 नवंबर होता वहां 4 लिख देते, 10 नवंबर होता है वहां 10 लिख देंगे। अब सिंपल सा फंडा सर, इनको ऐड करना है, ऐड करके 7 से डिवाइड, और जो भी आपका रिमाइंडर आएगा उस रिमाइंडर को क्या कर देना है, इसके साथ ऐड करेंगे। क्यों? क्योंकि 16 जुलाई से 3 नवंबर हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं कैलेंडर में, इसका मतलब जो भी आपका रिमाइंडर आएगा उसको प्लस कर देंगे तो आसानी से कहानी आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो देखिए अब इसको सॉल्व करने में थोड़ा सा एक थोड़ा सीखिए शॉर्टकट तरीका कैसे। अब इनको देखिए अगर आप ऐड करने जाएंगे तो जाहिर सी बात है टाइम आपको ज्यादा लगेगा, तो इसको जल्दी कैसे कर सकते हैं हम? पहले ही जो नंबर्स बड़े बड़े हैं, एक बात बताइए, सबको ऐड करके 7 से डिवाइड करके रिमाइंडर ही तो निकाल रहे हैं, तो क्यों ना जो नंबर बड़े बड़े हैं उनको पहले ही हम डिवाइड करके उनका सिर्फ रिमाइंडर निकाल लें, तो इतना लिखने से हम बच जाएंगे, कैलकुलेशन हमारी ईजी हो जाएगी। कैसे? देखिए अगर 15 को आप 7 से डिवाइड करते हैं तो 7 टू ज़ा 14 कितना बचता? 1, तो आप सिर्फ 1 कंसीडर करिए। पक्की बात है। चलिए सर ये भी बड़ा नंबर है, 31 को डिवाइड करिए 7 से, 7 फोर ज़ा 28, कितना बच गया सर? 3, तो यहाँ सीधा 3 लिख दिया। पक्की बात है। चलिए 30 है सर, 7 फोर ज़ा 28, कितना बचा? 2। ये रिमाइंडर हम लिख रहे हैं सारे सर, है ना, ये सारे रिमाइंडर्स हैं, ध्यान रखिएगा। ये रिमाइंडर हो गया सर। फिर से यहाँ 31 है, फिर से वहाँ रिमाइंडर कितना बचेगा? 3 ही बचेगा। और देखिए यहाँ पहले से ही छोटा नंबर तो यहाँ पे 3 होना ही चाहिए। अब देखिए इसको ऐड करना और 7 से डिवाइड करना बहुत आसान हो गया आपके लिए। तो इस कैलकुलेशन को इजी करने के लिए ऐसे अप्रोचेज आप वहां पे लगाएंगे तो जिससे क्वेश्चन आपका जल्दी निकलेगा। ठीक है, कैसे? अब इसको देखिए काउंट करिए, 3 3 6 हो गया, 6 और 3 9 हो गया, 9 और 3 12 हो गया। अब बताइए 12 को अगर 7 से डिवाइड करना पड़े तो देखते ही समझ में आ रहा है सर 7 वन जा 7, रिमाइंडर कितना बचेगा सर? 5 बचेगा। और रिमाइंडर 5 बचेगा तो संडे में क्या करना है, 5 दिन जोड़ दीजिए, तो संडे प्लस 5 करेंगे, संडे प्लस 5 करने पे मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे और फ्राइडे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन की कहानी है। जब भी कभी कंपैरिजन हो किसका, एक ही साल के बीच की अगर दो डेट्स आपको दे दी जाए तो उनके बीच में क्वेश्चन को सॉल्व करने का ये अप्रोच हो सकता है। ठीक है, और इसी बिहाफ पे क्वेश्चन को आपको सॉल्व कर लेना है। तो ये क्वेश्चन का रहा शॉर्टकट तरीका। अगर ऐसे नहीं करना होगा तो कोई दिक्कत नहीं, इसको आप सबको ऐड करेंगे, 7 से डिवाइड करेंगे तो भी रिमाइंडर आप देखेंगे 5 ही रिमाइंडर बचेगा। प्लस इसलिए किया गया, प्लस माइनस में कंफ्यूज नहीं होना है सबको। पहला डेटा चेक करिए, पहला डेटा 16 जुलाई था, दूसरा डेटा क्या है 3 नवंबर। कैलेंडर में हम आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़ने का मतलब ही है कि हमें क्या करना है, प्लस कर देना है। फंडा क्लियर? चलिए एक क्वेश्चन आपको और देता हूं इसी वैरायटी का, जिससे इसका भी लॉजिक पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा।
समझिएगा भाई, मैंने आपसे बोला कि 2 अप्रैल 2 अप्रैल 2019 को आपको दिया गया है वेंसडे, ठीक है, और आपसे पूछा गया है फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2019 को गया। कंडीशन चेक करिएगा, ठीक है। देखिए फिर से वही कहानी सर, एक साल के बीच का ही क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, तो एक साल के अगर बीच का क्वेश्चन है तो फिर से वही कहानी आपके सामने आ गई कि आपको सिर्फ एक ही चीज पता करना है कि इनके बीच में टोटल नंबर ऑफ डेज कितने होंगे। चलिए चेक करिए सर, सेकेंड अप्रैल से कहानी चल रही तो अप्रैल को छोड़ दीजिए, दो अप्रैल को छोड़ दीजिए। सर अप्रैल कितने का होता है, तीस का होता है, तो दो अप्रैल को छोड़ देंगे तो तीस होने के लिए कितना चाहिए सर, ट्वेंटी एट चाहिए, तो हमने यहाँ पे ट्वेंटी एट लिख दिया। बोलिए, या सीधा तीस में से हम दो को माइनस कर दें, अट्ठाईस आ जाएगा। फिर अप्रैल से अगस्त तक के बीच में देखिए कई सारे मंथ आपके और भी हैं। अप्रैल के बाद मई आप करेंगे तो मई कितने का होता है, थर्टी वन का। जून कितने का होता है सर, थर्टी का। जुलाई कितने की सर, थर्टी वन की। और अगस्त में कहाँ तक जाना है, पंद्रह तक। तो जहाँ तक जाते हैं वो सारे सारे डेट्स आप इकट्ठे लिख देते हैं, सबको ऐड करिए, डिवाइड करिए सेवन से, ऐसे करिए। या दूसरी कहानी मैंने क्या बताई सर, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर कितना बचा, जीरो। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर कितना बचा, थ्री। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर कितना बचा, टू। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर कितना बचा, थ्री। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, रिमाइंडर कितना बचा, वन। तो three plus one four, four plus two six, six plus three nine, nine plus zero nine ही हुआ। अब नाइन को अगर आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो सिंपल सा फंडा आपके सर टू रिमाइंडर बचेगा। अब दो रिमाइंडर बचेगा तो दो यहाँ पे आप ऐड कर दीजिए, वेंसडे प्लस टू कर दिए, वेंसडे बाद थर्सडे और फ्राइडे, ठीक है। तो इस तरह के कुछ अप्रोच वाले क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना होता है कि जब कभी कंपैरिजन आपका आएगा तो अगर एक महीने के बीच का क्वेश्चन आए तो उस कंडीशन सिर्फ कुछ मत करिए, दो डेट्स का डिफरेंस निकालिए, डिफरेंस निकाल के सेवन से डिवाइड करने के बाद जो भी आपका रिमाइंडर आएगा कैलेंडर में, अगर आपका पहले डेटा कंपैरिजन में दूसरा डेटा अगर आगे बढ़ने पे आ रहा होगा तो प्लस कर देना है, पीछे जा रहे होंगे तो वहां पे माइनस कर देना है। ये लॉजिक समझ में आ गया सबको, फंडा क्लियर हो गया? चलिए, तो एक क्वेश्चन अगर आपको समझ में अगर आ चुका है तो दो यहाँ पे मैं आपको फैक्ट्स बता देता हूँ, वो भी समझ लीजिएगा, आप उसको प्रूव करेंगे घर पे एक बार, ठीक है। <clears throat> देखिए, तो इसी वैरायटी का जो मैक्सिमम क्वेश्चन बन सकता है, पहला क्वेश्चन आपका क्या बन रहा है, फर्स्ट ऑफ जनवरी 1999 को आपको दिया गया है संडे, ठीक है, और आपसे बोला गया है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1999 को क्या होगा, पहला कंडीशन है ना। दूसरी कंडीशन, फ़र्स्ट ऑफ़ जनवरी 2016 को संडे दिया, ये गिवन डेटा होगा, ठीक है, तो इसलिए बिल्कुल आपको इसको चेक नहीं करना है ना। और आपसे बोला गया है थर्टी फ़र्स्ट ऑफ़ दिसंबर 2016 को क्या होगा। दूसरा क्वेश्चन ये है, फिर से देखिए वही कहानी है सर, एक साल के बीच का ही क्वेश्चन है, लेकिन इस बार इन्होंने जो कंपैरिजन किया वो कंपैरिजन किसका किया सर, एक इन्होंने दी साल की पहली डेट और दूसरी क्या दी साल की आखिरी डेट। तो जब भी कभी कंपैरिजन इस तरह का हो between first day and last day of the year, तो बस ये कंसेप्ट याद रखिएगा। क्या याद रखेंगे? <clears throat> पहला concept, in any general year, इसको नोट कर लीजिएगा सभी लोग, in any general year first and last day will be same. ठीक है, क्या बोला गया कि अगर जो ईयर आपको दिया गया, अगर वो जनरल ईयर हुआ, जनरल ईयर का मतलब ये होता है ऐसा ईयर जो कि फोर से कंप्लीटली डिविजिबल नहीं होता, जिसमें आपकी फरवरी 28 वाली होती है या जिसमें ये कह सकते हैं जिसमें 365 डेज होते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब देखिए अगर वो जनरल ईयर हुआ, जो भी आपको कंपैरिजन दिया गया, और अगर वो जनरल ईयर हुआ तो जो साल का पहला दिन होगा वही उस साल का आखिरी दिन होता है बिना किसी कैलकुलेशन के। लेकिन आप लोग क्या करेंगे, इस फैक्ट को याद रखने के अलावा आप इसको घर पे एक बार ट्राई करेंगे कि फ़र्स्ट जनवरी से थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर तक के बीच में टोटल कितने डेज होंगे, उन डेज को सेवन से डिवाइड करिएगा, फिर देखिएगा रिमाइंडर आपका कितना बचता है, उसके हिसाब से रिमाइंडर बचेगा तो ऐड करेंगे, रिमाइंडर नहीं बचेगा तो ऐड नहीं करेंगे। ठीक है, अब सर सेकेंड फैक्ट क्या है? सेकेंड फैक्ट ये है, in any leap year last day is increased by 1 to that first day of the year. ठीक है, क्या कहते हैं कि किसी लीप वर्ष में वर्ष का जो अंतिम दिन होता है, ठीक है, वो पहले दिन के कंपैरिजन में एक दिन बढ़ जाता है। ठीक है, जैसे अब देखिए 2016 क्या है, लीप ईयर। अब जिसको पता है लीप ईयर वो सीधा कहेगा सर कि फ़र्स्ट डे लास्ट डे का कंपैरिजन है, तो कहते हैं जो आखिरी दिन होगा पहले डे के कंपैरिजन में एक दिन यहाँ पे बढ़ जाएगा, तो बढ़ने के साथ आप सीधा यहाँ पे क्या आंसर दे देंगे, मंडे।
तो कितने लोगों को ये फैक्ट पता था? अगर पता होगा भाई तो थम्स अप कर दीजिएगा वीडियो के नीचे, और अगर नहीं पता था आपको अगर इस तरीके से ही क्वेश्चन को अगर सॉल्व करना तो ऐसे भी ट्राई करके आप देख सकते हैं, तो भी आपकी सारी की सारी कहानी ऐसे बन जाएगी। ठीक है भाई, तो आज हम लोगों ने क्या सीखा? आज हम लोगों ने कंपैरिजन करने का फंडा सीखा, जिसमें हमने पहला कंपैरिजन क्या किया, पहला कंपैरिजन किया एक महीने के बीच के अगर दो डेट्स हैं उनके बीच में अगर कंपेयर किया था तो क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। अब कुछ लोगों के दिमाग में ये आ रहा है सर सेवन से ही हम क्यों डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि हम ये करना चाह रहे हैं कि जितने इसमें वीक्स होंगे हम उनको हटा दें, क्योंकि वीक का मतलब क्या होता है, सेम डे रिपीट करना। जैसे मान लीजिए अगर मैं आपसे बोलूं कि आज थर्सडे है, मैं आपसे बोलूं 500 डेज के बाद क्या होगा, तो 500 डेज अगर काउंट करने जाएंगे तो काफी लंबा टाइम हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इसमें से हम वीक्स को हटा दें, क्योंकि वीक का मतलब सेम डे रिपीट कर दें। जैसे मैं बोलूँ कि आज संडे है, मैं आपसे बोलूँ पचास वीक बाद क्या होगा, फिफ्टी वीक बाद क्या होगा, फिफ्टी बाद भी सेम डे रिपीट करें, क्योंकि वीक का मतलब सात दिनों के बाद वाला दिन, ठीक है, सातवां दिन क्या होगा, तो हर सात दिन के बाद क्या कहानी बनेगी उसको ही पता करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको सेवन से डिवाइड कर देते हैं, जिससे आपको ये समझ में आ जाता है सर कि जितने जितने इसमें वीक होंगे उसको हटा दीजिए और बाकी जो एक्स्ट्रा डे बचेगा, जो एक्स्ट्रा, उसी को हम रिमाइंडर बोलते हैं, रिमाइंडर को हम एक्स्ट्रा डे बोलते हैं, एक ऐसा दिन जो वीक में कन्वर्ट नहीं हो सकता, या इसी को कुछ लोगों ने पढ़ा होगा ऑड डे भी उसको बोलते हैं। ऑड डे का मतलब एक ऐसा एक्स्ट्रा डे जो वीक में प्रॉपरली कन्वर्ट नहीं हो सकता। ठीक है, तो पहले हमने देखा कंपैरिजन किसका, एक महीने के बीच का क्वेश्चन, फिर हमने देखा एक साल के बीच का क्वेश्चन, और लास्ट हम लोगों ने क्या देखा, एक साल की पहली डेट और दूसरे उसी साल की लास्ट डेट। ठीक है।